हाय फ्रेंड्स वेलकम बैक तो भाई ये न्यूज़ तो आप लोगों को मिल चुकी होगी। मज़े तो हम थोड़ा ले चुके हैं <laughs> इसकी वीडियो इसके बारे में। तो टेस्ट हुआ यहाँ लंका लग गई वहाँ।
हम्म।
अब यहाँ और वहाँ क्या है कौन सी जगहें हैं बताओ। नहीं पता तो फिर मैं बता देती हूँ। यहाँ मीन्स इंडिया वहाँ मीन्स पाकिस्तान। तो टेस्ट हुआ इंडिया में लंका लगी पाकिस्तान में।
देखते हैं।
<laughs> तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा आप लोग बता रहे थे कि ये जो तीन मिसाइल्स जो हैं वो जो मिसफायर हुई हैं वो सब शॉर्ट रेंज की थी इसलिए पाकिस्तान बच गया है। पर याद रखो एक मिसाइल अभी तक गायब है।
हम्म।
वो मिसाइल शॉर्ट नहीं थी। उसने कहा मैं अपना पूरा दम लगाऊँगी और मैं वहां पहुंचूंगी या पहुंचूंगा। <laughs> तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम अपलोड करें।
अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज़ लाइक एंड शेयर। चलिए शुरू करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों, आज सुबह जब पाकिस्तान के लोगों ने अपने न्यूज़ चैनल खोलकर देखे तो सभी के होश उड़े रह गए। इसका कारण यह था कि पाकिस्तान की हर एक मीडिया न्यूज़ चैनल पर हड़कंप मचा हुआ था।
हम्म।
हड़कंप यह था कि कुछ ही घंटों पहले खबर निकलकर सामने आई कि भारत की तीन मिसाइलें मिसफायर कर गई हैं, मतलब वो रास्ते से भटक गई हैं।
अच्छा तभी हमें पता चला, हमें खुद ही नहीं पता था।
और ये खबर सुनकर न सिर्फ पाकिस्तान की जनता और मीडिया बल्कि पाकिस्तान के जो बड़े बड़े जनरल हैं, जो 25-30 स्टार अपनी छाती पर लगाए घूमते हैं, उनके भी पसीने छूट रहे थे। और यकीन मानिए, पसीने छूटना लाजमी था, क्योंकि अब से एक साल पहले ऐसी ही घटना इनके साथ हुई थी जब भारत की एक ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर कर गई थी पाकिस्तानी सीमा के पास, और वो मिसफायर हुई ब्रह्मोस भी लगभग आधा पाकिस्तान पार करके
कश्मीर फ़ाइल देखने के बाद मिसफायर हुई।
हम्म।
रावलपिंडी के करीब जाकर गिरी थी। और उस समय पूरी दुनिया में पाकिस्तान की थूथू हुई थी, क्योंकि पूरी दुनिया यही सवाल कर रही थी कि पाकिस्तान अपनी सेना पर हर साल 12-13 अरब डॉलर खर्च करता है अपनी जनता का पेट काट कर, क्योंकि इनकी जनता तो भूखों मर रही है, उनका ख्याल नहीं करते, सिर्फ अपनी सेना को सुधारने के लिए 12-13 बिलियन डॉलर खर्च करते हैं। और उसके बाद भी ये हाल है कि एक मिसफायर ब्रह्मोस मिसाइल को ट्रैक नहीं कर पाए, और वो ब्रह्मोस मिसाइल पाकिस्तान के तमाम सुरक्षा कवच, तमाम डिफेंस सिस्टम और रडार को चकमा देते हुए पाकिस्तान के अंदरूनी इलाकों तक घुस गई थी। अब इन्हें डर ये लग रहा था कि एक साल बाद दोबारा फिर से इनके साथ यही घटना ना दोहरा दी जाए, क्योंकि शुरुआत में सिर्फ यही खबर निकलकर सामने आई थी कि भारतीय सेना पाकिस्तान की सीमा के पास राजस्थान में कहीं पर मिसाइलों का टेस्ट कर रही थी और वो तीनों मिसाइलें मिसफायर करके कहीं पर चली गई हैं। खैर, कुछ घंटों के बाद पाकिस्तान की मीडिया और सरकार को यहाँ पर राहत की सांस मिली, क्योंकि खबर निकलकर सामने ये आई कि वो तीनों की तीनों मिसाइलें मिल गई हैं और वो राजस्थान में ही कहीं पर
हम्म। तीनों मिल गई हैं?
हम्म।
गिरी हैं। और ये टेस्ट भारत की पोखरण रेंज में किया जा रहा था।
हमने तो सुना है गायब है।
और पाकिस्तान की किस्मत अच्छी है कि भारत जो ये तीन मिसाइलों का टेस्ट कर रहा था ना, ये तीनों शॉर्ट रेंज मिसाइलें थी। मुश्किल से 25-30 किलोमीटर की इनकी रेंज थी, इसी वजह से पाकिस्तान में गिरने से बच गई, वरना पाकिस्तान की बेइज्जती दुनिया भर में फिर होती कि जी एक साल पहले आपके साथ सेम ऐसी ही घटना घटी थी, उसके बाद आपने 15 अरब डॉलर खर्च करे अपनी सेना पर और हालात अब भी जस के तस ही हैं।
हम्म। बच गई।
खैर, अब आप में से कई लोग कहेंगे कि चलो पाकिस्तान की बात तो कर ली, अब अपनी सेना की बात भी कर लो कि आपकी तीन मिसाइलें मिसफायर हो गई। तो देखिए, इन तीनों ही मिसाइलों को टेस्ट किया जा रहा था और टेस्ट का मतलब यही होता है कि आप जो नए हथियार बना रहे हो उन्हें रियल टाइम फायर कर कर देखो कि वो अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं, और अगर उनमें कोई कमी निकलती है तो सुधार कर फिर टेस्ट किया जाता है।
हम्म, टेस्टिंग करें कि फेल हो गया, पास हो गया।
और ये सिर्फ एक नॉर्मल सी घटना है, आपको यकीन नहीं आता तो आप दुनिया के किसी भी ताकतवर देश का गूगल पर नाम डालिए और उसके सामने मिसाइल मिसफायर लिख दीजिए, आपको हजारों यहाँ पर ऐसे इंसिडेंट मिल जाएंगे।
बिल्कुल।
और दूसरी बड़ी बात, आप ये भी तो सोचिए कि जो व्यक्ति मिसाइल बनाएगा वही टेस्ट करेगा, और जो टेस्ट करेगा तो दो चार मिसफायर भी होंगे। और अगर आप चाहते हो कि हमारी एक भी मिसाइल मिसफायर ना करे तो तरीका एक ही है कि मिसाइल बनाना छोड़ दो, दुनिया भर के अलग अलग देशों से मिसाइल खरीदना शुरू कर दो, क्योंकि अगर आप खुद मिसाइल नहीं बनाओगे तो ना तो टेस्ट होगा और ना ही मिसफायर होगा।
बिल्कुल।
इसके अलावा भारतीय सेना ऑलरेडी इस मामले में इन्वेस्टिगेशन शुरू कर चुकी है, जो भी कमी निकलेगी हम उसे सही करेंगे, दोबारा फिर से टेस्ट करेंगे और उसके बाद इसे सेना इस्तेमाल करेगी।
बिल्कुल।
ये एक नॉर्मल सा प्रोसीजर है।
हम्म।
हालांकि इस पूरे मामले पर आपका क्या मानना है comment करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.
तो भाई इसी से मुझे याद आया जो हमने यही न्यूज़ कवर की थी, मेरे ख्याल से INDIAN AMERICAN VLOGGER में होगी वो वीडियो, बड़ी मज़ेदार थी क्योंकि पहली बार ही सुना था ना तो उस टाइम तो हंसी भी बंद नहीं हो रही थी <laughs> मेरी तो। पर इस उसमें एक, एक comment ऐसा था जिसमें उन्होंने कहा, मेरे ख्याल से पाकिस्तान से थे वो, तो comment ये आया कि भाई आपके यहाँ पे मिसफायर हो गई, मतलब एक फेलियर हो गया और आपको हंसी आ रही है, इस टाइप से थोड़ा मतलब रूड और उस टाइप का था, बोलने का ढंग ठीक नहीं था। तो समझ आ गया था कि ये पाकिस्तान से comment आया हुआ है, क्योंकि उन- वो लोगों का बोलने में रिस्पेक्टफुली वही बात को कम्युनिकेट करना उनके लिए बड़ी मुश्किल काम है भाई। तो मैंने जवाब में उनको ये कहा कि भैया आप कुछ ऐसा ही लिखा था, ढूंढ लेना आप comment, मुझे अब ठीक तरह याद नहीं है। तो मैंने कहा कि आपको घबराने की, वो कुछ टाइप से था कि घबराने की यहाँ कुछ ज़रूरत नहीं है, कि चलो इस बारी तो नहीं गई है पर अगली बारी की हम कोई गारंटी नहीं ले सकते हैं, कुछ इस टाइप से था मेरा comment. तो वही मुझे याद आ रहा था कि उनको ये नहीं समझ में आया कि ये एक टेस्ट है और टेस्ट का मतलब होता है आप चेक कर रहे हो कि वाकई ये सक्सेसफुली कर सकती है जो जिसके लिए हमने बनाया है, जो जो हम उसमें डाला हुआ है फीचर्स, वो सब ये कर पा रही है कि नहीं कर पा रही, और अगर नहीं कर पा रही है तो उसको कैसे ठीक करना है।
तो वही टेस्ट हो रहा है अब। हर चीज़ को आप जब टेस्ट करते हो वो सक्सेसफुल थोड़ी क्यों हो जाएगी उसी टाइम ही। उसमें कुछ प्रॉब्लम्स दिखेंगी, फिर आप उसको फिर इम्प्रूव करोगे, उसको फिर टेस्ट करोगे और जब आपको टेस्ट करके आपको दिखेगा कि ये सब ठीक है तो आपका जो है आपको लगेगा कि हमारा टेस्ट जो है वो सक्सेसफुल हो गया है। अब ये मिसाइल जो है अब हम अपने जो है मिलिट्री के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो वही हो रहा था इस केस में, वो नहीं मिसफायर हो के उन्होंने वो पता चला कि इसमें कुछ गड़बड़ है, अब उसको स्टडी करेंगे, ठीक करेंगे। तो कईयों को ये बात समझ में नहीं आती। It was a test, it was not an actual missile. अब जैसे चाइना की तो चीज़ें पाकिस्तान खरीद के बैठा हुआ है और जब यूज़ करता है तो उसे पता चलता है कि वो तो एक फुसू पटाखा है। अब वो काम तो हम तो नहीं करते ना भैया इंडिया, हम तो परफेक्ट चीज़ें बनाते हैं, उसके लिए हमें टेस्ट करना पड़ता है और टेस्ट करके हमारे को कभी रिजल्ट उस टाइम पहली बारी टेस्ट में ही पास हो जाते हैं हंड्रेड परसेंट, कई बारी हमें दिखता है कि उसमें कोई प्रॉब्लम्स हैं। तो मेरे ख्याल से प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान ने कभी मिसाइल्स टेस्ट नहीं किए हैं, इसलिए वहाँ के लोगों को पता नहीं है कि टेस्ट का मतलब क्या होता है।
उनकी वहाँ चाइना से टेस्ट होके आती है।
<laughs> वही तो बोल रहे हैं ना, जैसे अगर नहीं पता टेस्ट करना चाहते हो कि फेल ना हो तो आप बाहर से मंगवा लो, जो कि पाकिस्तान करता है, बाहर चाइना से मंगवाता है।
भाई अब देखिए, इंडिया बहुत सारे मिसल्स बनाता है और टेस्टिंग में भी ऐसे मिस फायर होने के चांसेस बहुत कम है। इसका मतलब ये बहुत कोई ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी टेस्ट हो रही होगी, क्योंकि साधारण तो कितनी सारी इंडिया के पास और वो पूरी फर्म है टेक्नोलॉजी सदियों से बड़ी ज़बरदस्त चल रही है मिसल्स। मिसफायर क्या होगा? इसका मतलब कुछ बहुत ही मेजर टेक्नोलॉजी उसमें लगाई होगी जो मिसफायर होगी, जो अभी इंडिया बहुत कोशिश कर रहा है अपने मिसल्स में लाने की। चक्कर ये है कि वेरी सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी का यूज़ हो रहा होगा जो भी इनिशियल स्टेजेस में है और तीन मिसफायर हुई हैं और और क्योंकि नॉर्मली बंदा टेस्ट तभी करता है जब थियोरेटिकली उसे सब कुछ लगता है कि all is going to be great. छोटे लेवल में ज़रा से बना के मॉडल बना के पूरा स्टडी करके उनको गारंटी होती है कि अब ये बिल्कुल बन गई है, कभी फेल नहीं हो सकती। तो फेल होने का मतलब है कोई ऐसा पैरामीटर आ गया जो उन्होंने नहीं सोचा था डिज़ाइन में, तो इसलिए बहुत कम चांस होता है।
बिल्कुल।
अगर हुई है तो ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टेक्नोलॉजी होगी और उनको लगेगा ओह अच्छा इसका मतलब ये भी चीज़ें हो सकती हैं, तो फिर नए वर्जन आएंगे। बट ये इसका मतलब है ये मेक इन इंडिया का नज़र आ रहा है कि काफ़ी ज़बरदस्त रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रही है to make powerful weapons. Very nice video.
बिल्कुल बिल्कुल, समझ गए हो ना आप क्यों भैया टेस्ट जो है फेल होता है पास होता है। <laughs> तो चलो चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।
बिल्कुल।
Till then take care and bye bye.
तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।